तो हे गैस मैं तबरेज, आप देख रहे techni receive चैनल। सो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा, देखिए हमारे फेसबुक के अंदर में बहुत ही सारा ग्रुप जो है आते रहता है, ग्रुप वहां पर घूमते रहता है और वो Facebook group के अंदर में कोई ऐसा प्रोफाइल पिक्चर लगा रहता है, इतना सुंदर प्रोफाइल पिक्चर लगा रहता है जो हमें वो प्रोफाइल पिक्चर पसंद आ जाता है और हम सोचते हैं यार ये Facebook group का फ़ोटो, ये पिक्चर को हम download कर ले, अपने मोबाइल के गैलरी में सेव कर ले। लेकिन आप सेव करने जाओगे तो वहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा जो आप ये फ़ोटो को सेव कर लो, अपने मोबाइल में download कर लो, ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा जो फेसबुक के अंदर में फेसबुक ग्रुप जो आते रहता है और उस पर जो प्रोफाइल फ़ोटो प्रोफाइल पिक्चर लगा रहता है उसे हम अपने मोबाइल के गैलरी में कैसे सेव करेंगे, कैसे download करेंगे, ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पर हमें एक ट्रिक का यूज करना पड़ेगा, वो ट्रिक का यूज कर लोगे तो आप एकदम आसानी से कोई भी Facebook group का प्रोफाइल फ़ोटो प्रोफाइल पिक्चर अगर आपको पसंद आ गया तो एकदम आसानी से उसे आप download कर सकते हो। तो आप ये video को एंड तक का देखिए, यहाँ पर हमें एक ट्रिक का यूज करना पड़ेगा।
तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, हमारे फेसबुक के अंदर में कई सारा ग्रुप जो है घूमते रहता है, तो वो Facebook group का फ़ोटो हम अपने मोबाइल में कैसे सेव करेंगे, कैसे download करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हम फेसबुक को ओपन कर लिए और मान के चलिए यहाँ पर देखिए आपको कई सारा ग्रुप यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन ये ग्रुप का फ़ोटो जो है, ये प्रोफाइल्स फ़ोटो आप एकदम आसानी से download नहीं कर सकते। इसके लिए एक ट्रिक का यूज करना पड़ेगा। जैसा कि मैं एग्जांपल आपको बताता हूँ, मान के चलिए मेरे को ये वाला फ़ोटो पसंद आ गया, ये ग्रुप है, यहाँ पर देख रहे हैं ये ग्रुप है। अब ये ग्रुप का फ़ोटो मेरे को download करना है। मान के चलिए मैं यहाँ पर ये फ़ोटो के ऊपर ऐसा क्लिक करता हूँ, ये ग्रुप के ऊपर। अब नीचे में देखिए लिखा हुआ है ज्वाइंट ग्रुप। अब हम ये फ़ोटो के ऊपर फिर से क्लिक करते हैं इसे download करने के लिए, अपने मोबाइल के गैलरी में सेव कर लो, सेव करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए अब इसे हमें download करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम सेव ऐसा फोटो पे क्लिक करके रखते हैं तो देखिए यहाँ पर कोई भी फोटो को सेव करने का नहीं ऑप्शन आ रहा है, ना download करने का ऑप्शन आ रहा है। देख रहे हैं हम ऊपर में राइट साइड में थ्री डॉट के ऊपर भी ऐसा क्लिक करते फिर भी यहाँ पर इसे सेव करने का न download करने का ऑप्शन आ रहा है। तो हमें यहाँ पर एक ट्रिक का यूज करना पड़ेगा। एक ट्रिक का यूज करेंगे तो यहाँ पर ये फोटो को हम एकदम आसानी से download कर लेंगे। तो वो कौन सा ट्रिक है, देखिए आप ऊपर में थ्री डॉट के आइकॉन पे जो है यहाँ पर राइट साइड में क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पर देखिए शेयर लिखा हुआ है, आप यहाँ पर शेयर पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पर आपको आपके मोबाइल का सभी प्लेटफॉर्म आ जाएगा शेयर करने के लिए। तो आप यहाँ पर ईमो पे क्लिक कर दीजिए या फिर व्हाट्सएप पे क्लिक कर दीजिए। तो मैं ईमो पे क्लिक किया हूँ। अब मैं चाहता हूँ जो ये ईमो पे इसके इसके ईमो पे मैं शेयर कर देना। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, मार्क लगा दिया और यहाँ पर सेंड पे क्लिक कर दिया। अब ये फोटो जो है शेयर हो गया। अब इसे हमें download करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पर बैक आ जाते हैं और फिर अपने ईमो को ओपन कर लेते हैं और जो जिसके पे आप जिसके ईमो पे शेयर किए उसका ईमो यहाँ पर से ऐसा खोलिए और देखिए यहाँ पर ये फोटो आ चुका है। अब ये फोटो के ऊपर ऐसा अपने उंगली से प्रेस करके रखिए, यहाँ पर क्लिक करके रखिए और यहाँ पर देखिए download का ऑप्शन आ गया। आप यहाँ पर सिंपल सा download पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए सेव भी लिखा के आ गया। अब जो ये फोटो हमारे मोबाइल के गैलरी में यहाँ पर सेव हो गया। चलिए मैं आपको गैलरी ओपन करके यहाँ पर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं गैलरी को ओपन कर दिया और उसके बाद यहाँ पर देखिए ये फोटो मैं download कर लिया। क्योंकि फेसबुक के अंदर से आप जो ये कोई ऐसा ट्रिक नहीं है जो आप कोई भी ग्रुप का जो है फोटो यहाँ पर से download कर सकते हैं। तो ऐसा ट्रिक का यूज करके आप कोई भी Facebook group ka photo, ज्वाइंट फोटो आप जो है download कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन फोटो ग्रुप के अंदर में लगाए रखा है सभी लोग। तो अगर कोई ग्रुप आपको पसंद आ गया, कोई ग्रुप का फोटो, तो जाइए ऐसा करके आप download कर लीजिए। तो आपको ये video कैसा लगा और ये ट्रिक कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए फिर कोई नेक्स्ट video में आपसे मिलते हैं।